आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आप Flipkart एप्लीकेशन से किसी भी ऑर्डर को आप EMI पर लेना चाहते हैं, यानी कि आपके पास कोई भी एक क्रेडिट कार्ड होगा। जैसे कि हमारे पास दो क्रेडिट कार्ड हैं, एक हमारे पास है Bajaj Finserv Insta EMI credit card यानी कि EMI card, और दूसरा हमारे पास है Flipkart Axis Bank credit card. तो हम किसी भी क्रेडिट कार्ड से आप EMI पर ऑर्डर करना चाहते हैं और आप सीखना चाहते हैं कैसे किया जाता है, तो कृपया करके इस वीडियो को थोड़ा स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, आपको पूरी जानकारी के साथ पता चल जाएगा कैसे आपको EMI पर अपना प्रोडक्ट मंगाना है, आपको कितने चार्जेस लगेंगे और मैंने मंगाया है या नहीं, सारी जानकारी आपको पता चल जाएगी। तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने Flipkart एप्लीकेशन में। जैसे आप इस पर जाएंगे हमारे सामने कुछ इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना प्रोडक्ट आपको देखना होगा कि आप कौन सा प्रोडक्ट लेना चाहते हैं। तो जैसे कि हमें मोबाइल मंगाना है तो हम यहाँ पर मोबाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपको कौन सा मोबाइल मंगाना है तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा, या फिर आप सर्च बार पर क्लिक करके अपने मोबाइल का नाम सर्च कर लीजिएगा। तो जैसे कि हम यहाँ पर नीचे आएंगे, हमें यहाँ पर एक मोबाइल मंगाना है जो है यहाँ पर वीवो का या फिर हो सकता है ओप्पो का। तो देख लेते हैं, तो ये रहा वीवो का, तो हम इसे मंगाना चाहते हैं। तो हम नीचे की तरफ आएंगे और भी नीचे आते हैं, या फिर हम यहाँ पर क्लिक करके सर्च बार पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे वीवो। जैसे हम वीवो टाइप करते हैं हमारे सामने वीवो का फ़ोन आ जाएगा और यहाँ पर हमें दिखाई देगा वीवो T3X 5G और नीचे आएंगे यहाँ पर हो जाएगा वीवो T3 5G। तो हमें यहाँ पर ये वाला प्रोडक्ट लेना है, इस वाले को। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस प्रोडक्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐड करने का, तो आपको फिर ऐड कार्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका कार्ड में ये प्रोडक्ट ऐड हो जाएगा। उसके बाद मिलेगा गो टू कार्ड, आप इस पर क्लिक करिएगा, नहीं तो आप इसे यहाँ से कर दीजिएगा कैंसिल। कैंसिल करने के बाद अब अपने होम बटन पर आ जाइएगा। यहाँ पर मिलेगा आपका कार्ड और आपको फिर अपने कार्ड पर क्लिक करना है। कार्ड पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपका कार्ड आ जाएगा। यहाँ से आप और भी जो प्रोडक्ट ऐड किए हैं उन्हें आप हटा दीजिएगा अगर आप हटाना चाहते हैं तो। यहाँ से हम इसे हटा देते हैं। और भी कोई है तो देख लेते हैं, नहीं है, सिर्फ हमारा एक बचा हुआ है ये वाला जिसे हम मंगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्लेस ऑर्डर का, फिर आप प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करिएगा, यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्राइस का, तो जिसका प्राइस कितना है 24,999। लेकिन आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो दिखाई देगा 25,058 रुपये। तो हमें इतना ज़्यादा क्यों देना पड़ रहा है, तो थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ आने के बाद अपने प्राइस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें पता चलेगा कि इसमें हमें पैकेजिंग फीस भी देना पड़ रहा है 59 रुपये का, तो हमारा इसका प्राइस इतना हो गया है। उसके बाद कंटिन्यू, जैसे आप एक कंटिन्यू करेंगे आपके सामने पेमेंट का पेज आ जाता है। अब यहाँ पर आपको चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा कि आप अपना पेमेंट किस तरीके से देना चाहते हैं, EMI पर देना चाहते हैं या फुल पेमेंट करना चाहते हैं या फिर कैश ऑन डिलीवरी। तो हम तो यहाँ पर बताने वाले हैं EMI के बारे में। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा EMI का, आप देख लीजिएगा। तो फिर आपको बस EMI पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने सारे के सारे ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सारे के सारे क्रेडिट कार्ड और EMI card दिखाई देंगे। अगर आपके पास Flipkart एक्सिस बैंक का है तो आप अपना कार्ड चूज करेंगे, नहीं तो आपके पास बजाज का है तो बजाज आप चूज करेंगे। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास बजाज का है तो हम बजाज पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा चूज प्लान का ऑप्शन और यहाँ पर एक ऑप्शन और मिलेगा। अगर आप 3 महीने की EMI को लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप 3 मंथ का सेलेक्ट करेंगे। अगर आप 6 मंथ का EMI लेना चाहते हैं तो आप 6 मंथ को चूज़ करेंगे। जैसे कि आप देख लीजिएगा हमारा प्रोडक्ट है 25,059 यानी कि 58 रुपये का, तो हमें एक्स्ट्रा एक भी रुपये नहीं देना पड़ेगा अगर आप Bajaj Finserv insta EMI card use करेंगे। और हर महीने आपको कितने रुपए देने होंगे, तो हर महीने आपको 4,177 रुपये देने होंगे और ये आपका 6 महीने तक आपको देना पड़ेगा। कोई भी आपको इंटरेस्ट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप 3 महीने के लिए तो ये ऑप्शन चूज़ करेंगे। तो हम यहाँ से आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद हम यहाँ पर अपने एक्सिस बैंक के कार्ड को यूज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आपके सामने प्लान चूज़ करने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा सबसे पहला ऑप्शन 3 महीने के लिए। तो अगर आप 3 महीने का चूज़ करना चाहते हैं तो ये आप चूज़ करिएगा। इसमें आपको नो कॉस्ट यानी कि इंटरेस्ट की देने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद जब नीचे आएंगे तो अगर आप 6 मंथ का लेना चाहते हैं तो 6 मंथ के प्लान को चूज़ करेंगे। 6 मंथ में आपको हर महीने 3,769 रुपये देने होंगे। वहीं पर अगर आप 9 महीने की EMI को चूज़ करेंगे तो अगर आप 9 महीने की EMI को चूज़ करते हैं तो 2,683 रुपये देने होंगे और 16% का पर एनुअल आपको पर यानी कि इंटरेस्ट भी देना होगा। यानी कि 3 महीने और 6 महीने तक आपको एक भी रुपए इंटरेस्ट में देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नो कॉस्ट और नो कॉस्ट लिखा हुआ है। लेकिन अगर आप 9 महीने, 12 महीने, 18 महीने, 24 महीने के करेंगे तो आपको पर एनम यानी कि हर साल आपको यहाँ पर 16% का आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो अपने हिसाब से चूज़ करिएगा। जैसे कि हम 3 महीने की, तो हम यहाँ पर 3 महीने की चूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक आपका चार्ज भी लग रहा है, वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि डिलीवरी चार्ज फ्री है, पैकेजिंग चार्ज हमारा 59 रुपये है, बैंक डिस्काउंट हमें इसके अंदर मिला हुआ है 2,500 रुपये का, और उसके बाद ऑफर हैंडलिंग फीस हमारा यहाँ पर जुड़ रहा है 49 रुपये का। इंटरेस्ट चार्जेड बाय बैंक यानी कि बैंक की तरफ से आपको एक चार्जेस भी लग रहा है 590 रुपये का। तो टोटल आपका चार्जेस कितना हो गया, 590 और 49 यानी कि लगभग इसमें हो गया 539 रुपये।
और हमें इसमें डिस्काउंट मिल रहा है 2500 रुपये का। तो हमारा जो प्रोडक्ट था 25,000 का, वो सिर्फ हमें मिलेगा हमें 22,608 रुपये का। तो इसमें हमें फ़ायदा भी हो रहा है। तो आप यहाँ पर चूज़ प्लान पर क्लिक करेंगे, अपने हिसाब से अपना यहाँ पर चूज़ करेंगे कौन सा लेना चाहते हैं। तो हम 3 महीने का, तो उसके बाद चूज़ प्लान पर जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा आपके कार्ड की डिटेल्स डालने का पेज, यानी कि अपने कार्ड की यहाँ पर अपने कार्ड का अंक डालेंगे, अपने कार्ड का जो पूरा अंक है वो डालेंगे, अपने कार्ड का CCV डालेंगे और उसके बाद प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करेंगे, या फिर आपको मिलेगा ऐड कार्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे कि यही ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर अपना कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पर अपने कार्ड का मंथ और एक्सपायरी डेट डालेंगे और अपने कार्ड का CCV number डालेंगे और प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर अपने इसी कार्ड को चूज़ करते हैं और यहाँ पर हम प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करने से पहले अपना CCV डाल देते हैं, जो भी हमारा CCV होगा। और उसके बाद यहाँ पर एक और भी ऑप्शन दिखाई देगा कि हमें यहाँ पर EMI जैसे कि वन टाइम प्रोसेसिंग फीस भी हमें देना होगा। यहाँ पर आप देख लीजिएगा charges with the first instalment, यानी कि पहली EMI बनाने के लिए आपको 227 रुपये का एक बार चार्जेस भी देना होगा EMI में कन्वर्ट करने के लिए अपने ऑर्डर को। तो इस बात को याद रखना। उसके बाद प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करिएगा, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज आएगा। जैसे आपके सामने ये वाला पेज आ जाता है, आने के बाद आपके पास एक OTP आएगा और इस OTP को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ पर आप एंटर करेंगे अपने OTP को, आपका जो ऑर्डर होगा वो आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। इस बात को याद रखना। हम यहाँ पर OTP को एंटर नहीं करेंगे क्योंकि हमें ऑर्डर अभी ये लेना नहीं है। तो जैसे आप OTP को एंटर कर देंगे आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। फिर आपका जो भी कार्ड हो, अगर आपका इंस्टा है यानी कि बजाज का है तो अपने बजाज को ओपन करेंगे। अगर आपके पास Flipkart का है तो आप यहाँ पर एक्सिस बैंक मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर अपना लॉगिन पिन डालेंगे। जैसे आप लॉगिन पिन यहाँ पर इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद यहाँ पर आपकी सारी डिटेल दिखाई देगी कि आपके कितने EMI जमा हो चुके हैं। तो जैसे हम अपने कार्ड पर क्लिक करेंगे, हमारे कार्ड का लिमिट कितना है वो हमें यहीं पर पता चलता है। तो हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे, हमारे सामने कार्ड की डिटेल्स आ जाएगी। जैसे कि हमारे कार्ड का जो लिमिट है वो कितना है, तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखाई देगा हमारे कार्ड की लिमिट है 60,000 रुपये की। उसके बाद हमारे इस कार्ड में एक हमारा EMI भी चल रहा है, तो यहाँ पर दिखाई देगा एक्टिव EMI, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ से आपको पता चलता रहेगा कि आपका कितना EMI है। जैसे कि हमारा 1 2 3 EMI जा चुका है, एक मैंने मोबाइल मंगाया था और हमारा यहाँ पर 4 नंबर का EMI जाना है और हमारा EMI इस वाले मोबाइल को मंगाने पर बना हुआ था 3,100 रुपये का, देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर EMI भी दिखाई देता रहेगा कि आपका कितना EMI जमा हो चुका है। तो मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे कि Flipkart से EMI पर किसी भी सामान को कैसे ऑर्डर करें, या आप कह सकते हैं EMI पर सामान को कैसे मंगाएं क्रेडिट कार्ड से या EMI card से।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, ये जानकारी पसंद आई हो तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा और वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।